नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। rrc group D answer key आप सभी का आ गया है। तो भाई अब आप लोग के मार्क्स कितने बन रहे हैं, नहीं बन रहे हैं, ऑलमोस्ट सभी लोगों ने देख लिया है। तो सबसे पहला सवाल है कि कितना सेफ स्कोर हो सकता है आप लोगों के आफ्टर Answer key. और दूसरी चीज़ मैं अपने स्टूडेंट्स के स्कोर दिखाना चाहूँगा और थोड़ा सा एज अ मोटिवेशन आप लोगों के लिए ये काफ़ी वीडियो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और कोई फेक होप भी मैं नहीं दूंगा cutoff की, कुछ रियलिटी चीज़ें मैं यहाँ रखने की कोशिश करने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं कि जो आपके जो मार्क्स बन रहे हैं, मतलब कि सभी जोन की मैं बात कर रहा हूँ, ऑल जोन की, कि मैक्सिमम एवरेज जो स्टूडेंट है, एवरेज जो उनका मार्क्स बन रहा है, दो मार्क्स है, एक तो आपका 50 है और एक है आपका 55, और ये जो रेंज है और एक 60 तक का रेंज, यहाँ पर मैक्सिमम मैक्सिमम स्टूडेंट है। मतलब कि मैं ग्राफ बनाऊँ इस तरह से, तो ये ग्राफ एक है और एक ग्राफ ये है, तो देख सकते हैं स्टूडेंट की संख्या और यहाँ पर आप स्टूडेंट की संख्या देख सकते हैं। इसके बाद अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो 60 प्लस और 65 और फिर आपका 70 प्लस, तो यहाँ पर स्टूडेंट की संख्या का ग्राफ आप देख सकते हैं और यहाँ देख सकते हैं और यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। तो ये है आपका स्टूडेंट, नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पर। तो कहने का मतलब ये है कि मैक्सिमम स्टूडेंट के जो मार्क्स अभी बन रहे हैं, क्योंकि पेपर बहुत अच्छा था 55 और ये आपका मार्क्स इतना तक जो है मैक्सिमम यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्टूडेंट है। और उसके बाद अगर बात किया जाए तो यहाँ पर स्टूडेंट है। तो अभी क्या है कि अब आप में से एक डाउट है कि सर जो मैक्सिमम स्टूडेंट के मार्क्स आ रहे होंगे वहाँ से स्टूडेंट को उठाया जाएगा, लेकिन एक बात आपको ध्यान रखना है कि परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होने वाला है। अब देखिए यहाँ पर आपका जो शिफ्ट हुआ था, आपके शिफ्ट में जो मैक्सिमम स्टूडेंट के मतलब मैक्सिमम मार्क्स लाने वाले जो भाई हैं उनका कितना आया ये डिपेंड करता है। जैसे कि एक शिफ्ट में आपका 55 है और एक शिफ्ट में किन्हीं का नंबर 70 है, ठीक है। अब आपके शिफ्ट में जिनका मैक्सिमम मार्क्स आया है, मैं इसको 70 ना करके 65 कर देता हूँ, ठीक है। मतलब आपका मार्क्स जो है 64 आया हुआ। अब आपके जिस शिफ्ट में मैक्सिमम मार्क्स लाने वाले जो भाई हैं उनका 62 है और यहाँ पर जो मैक्सिमम मार्क्स लाने वाले हैं, मैं बहुत कम ले रहा हूँ मैक्सिमम मार्क्स, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, ये आपको मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर 64 लाने वाले और यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स लाने वाले हैं 80। अब देखिए यहाँ पे अगर कंपेयर, जब इन शिफ्ट में कंपैरिजन किया जाएगा, क्योंकि हर शिफ्ट वाइज आपका नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, तो यहाँ पर जब नॉर्मलाइजेशन होगा तो आपको जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है 7 मार्क्स का, और यहाँ पर आपको जो देखने को डिफरेंसेस मिल रहा है आपको 16 मार्क्स का, ठीक है। तो इस बेसिस पे जब यहाँ परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन आपको देखने को मिलेगा 98% समथिंग मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको परसेंटाइल जो देखने को मिलेगा 97 या फिर 96%, ठीक। ये मैं एग्जैक्ट डाटा नहीं दे रहा हूँ, आपको एक एग्जांपल की तरह से समझा रहा हूँ। तो मतलब डिफरेंसेस समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि डिपेंड करता है कि आपका जो शिफ्ट है उसमें मैक्सिमम मार्क्स कितना आया है मैक्सिमम स्टूडेंट्स के, और मैक्सिमम स्टूडेंट अगर मिनिमम मार्क्स के आपके जितने मार्क्स उसके पास ही है तो ये आपके लिए अच्छी बात है, ठीक है। जैसे कि अगर आपका मार्क्स 55 बन रहा है और मैक्सिमम स्टूडेंट इसके ही आसपास है, मतलब कि 59 में है, 60 में है, 61 में है, और अगर आपका मार्क्स 68 आया है लेकिन आपके शिफ्ट में मैक्सिमम स्टूडेंट जो है 80 लाने वाले हैं, 79 लाने वाले हैं, 75 लाने वाले हैं, 81 लाने वाले हैं, तो यहाँ पर जो है इनका परसेंटाइल जो होगा मार्क्स आफ्टर नॉर्मलाइजेशन काफ़ी अधिक हो जाएगा comparison to this person. Okay, ये चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो देखिए अगर जिनका भी मार्क्स अगर 50 प्लस भी है, 55 तक भी है, तो अभी आपको होप नहीं छोड़नी है, क्योंकि एग्जैक्ट ये भाई एक्सपेक्ट मैं बता रहा हूँ, एक्सपेक्टेड चीज़ें बता रहा हूँ, मैक्सिमम जो आपके मार्क्स देखा मैंने कमेंट सेक्शन में उसके अकॉर्डिंग चीज़ें बता रहा हूँ। तो ये आप अभी लेकर के चल सकते हैं। बाकी अब जिनका मार्क्स 65 प्लस है, 70 प्लस है, तो उनके लिए काफ़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी पीईटी के लिए। अब सिंपल सी बात है, जिनका मार्क्स अधिक आ रहा है तो उनको तो सबसे मतलब कि वो काफ़ी सेफ जोन में अभी रहेंगे। तो ये आप मान करके चल सकते हैं कि आपका सेफ स्कोर अभी तक की अगर जो मैक्सिमम एवरेज स्टूडेंट की बात कर लिया जाए 55, 50 से 60 तक है, ठीक है, इसी रेंज में मैक्सिमम स्टूडेंट घूम रहे हैं। अब हम बात करते हैं जो मार्क्स हमारे स्टूडेंट्स हैं आए हुए हैं कि जो मुझसे यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ें भी लिखा हूँ कि मुझसे बहुत कम कम छात्र जुड़े हुए भी थे, लेकिन इनके मार्क्स जो है तहलका मचाने वाले हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपके मोटिवेशन के लिए ये चीज़ें मैं लाया हूँ ताकि आपको कुछ हेल्प मिल सके। माधव मुरारी जी इनका नाम है, इन्होंने कमेंट किया है कि भैया मेरे GROUP D में चौहत्तर नंबर बन रहे हैं, आपने बहुत हेल्प किया था लास्ट टाइम में और बहुत सारे एग्ज़ाम में हेल्प मिली है आपसे, बहुत सारे एग्ज़ाम क्लियर हुए हैं मेरे। एसएससी जीडी में 2021 में 80 मार्क्स लाए थे इन्होंने, 90 मार्क्स एमटीएस में लाए हैं 2021 में, एफकेट में 197 मार्क्स क्लियर भी किया इन्होंने। सीजीएल 2021 not good score, बस मेंस तक क्वालिफाई ये हो जाएंगे इनको जहाँ तक लगता है, और आप जीएस लाते रहें प्लीज़। तो देखिए इनका डेडिकेशन ये भी 2018 से और ऑलमोस्ट आप पेपर में अच्छा मार्क्स भी ला रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप अभी तक होप मत छोड़िए, अगर मार्क्स कम भी बन रहे हैं तो आपके अभी जो अपकमिंग, देखिए बोलना आसान होता है, करना मुश्किल होता है। मैं आपको केवल बोल दे रहा हूँ कि होप मत छोड़िए, मार्क्स कम आ रहे हैं, अगले वैकेंसी की तैयारी कीजिए, ठीक है, ये बोलना आसान है, करना जिनको पड़ता वो मैं बिल्कुल आपकी बातें से सहमत है, लेकिन आप में से ही, आपके बीच में ही आपके ही भाई यहाँ पर मौजूद है, आप देख सकते हैं ये अभी भी फाइट कर ही रहे हैं। और अब ये आप सोच रहे होंगे कि ये कमेंट दिखा करके कि आप अपना क्वालिटी कंटेंट के बारे में बात करें, तो देखिए अगर ये मार्क्स अच्छा ला रहे हैं तो सिंपल सी बात है, हमारे क्वांटिटी या फिर क्वालिटी में कुछ तो दम ही होगा, ठीक है। मैं आपको और भी कुछ आपको स्क्रीनशॉट शेयर करना चाहूँगा, देख सकते हैं इनका मार्क्स जो आया हुआ है GROUP D में ही, धन्यवाद मेरा 80 नंबर यहाँ पर आए हुए हैं ई डब्ल्यू एस से, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, देखिए क्वालिटी कंटेंट तो था ही हमारा, मैंने शुरू दिन से बोला, बस हाँ ये था कि मेरा जो तरीका है एडवर्टीज़मेंट करने का वो नहीं था, और दूसरी बात थी कि मैं कुछ जो यूट्यूब में थोड़ा सा कंटिन्यूटी नहीं बना पाया था। खैर जो भी हो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। मेरा कंटेंट, मेरा मकसद था कि आप तक क्वालिटी कंटेंट देना, और मैं आप जो है आप लोगों के लिए ए एल पी टेक्नीशियन की क्लासेस स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है। और फ्री ऑफ कॉस्ट चलेगी और साइंस सेक्शन पे पूरा अच्छी तरह से पूरा बेस लेकर के चलेंगे, एकदम जीरो से लेकर के चलेंगे, ठीक है। जीरो से लेकर के इन्फिनिटी बोल लें या फिर जो भी आप बोल सकते हो, अपर लेवल हाई लेवल जो भी बोल सकते हो, और पूरा टू दी पॉइंट हम एन सी ई आर टी कवर करेंगे हर एक चीज़ को, जितना अपर लेवल तक हो सकता है और जितना बेसिक से लेकर के हम चल सकते हैं वहाँ तक लेकर के चलने की कोशिश करेंगे। बाकी इस वीडियो में ऐसा कोई मकसद नहीं था कि मैं अपना कुछ प्रमोशन करूँ, भाई ये आपकी मोटिवेशन के लिए आप देख सकते हैं, आप जैसे ही स्टूडेंट हैं आप लोग में ही से हैं जो 2018 से लगे हुए हैं, ठीक है। तो चलिए अगले वीडियो में हम मिलेंगे और सारी चीज़ें जो भी चीज़ें हैं, कैसे कंटेंट आएगी नहीं आएगी तो आप लोगों को सब कुछ बताया जाएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।